नमस्कार मित्रों, हमने पिछले वीडियो में जो संज्ञा प्रकरण में व्यक्तिवाचक और जातिवाचक संज्ञाओं का अध्ययन किया था और परीक्षा की दृष्टि से वे महत्वपूर्ण बातें हैं जिसमें व्यक्तिवाचक और जातिवाचक का आपस में कब किस तरह से प्रयोग होता है, कब जातिवाचक संज्ञा व्यक्तिवाचक बन जाती है या कब व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक में बदल जाती है। ध्यान रखें, परीक्षा की दृष्टि से सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है भाववाचक संज्ञा। आज तक किसी कंपटीशन का ऐसा कोई पेपर नहीं मिलेगा जिसमें भाववाचक संज्ञा से संबंधित प्रश्न नहीं आते हो। तो ध्यान से आप सुने, किसी भाव का बोध कराने वाला शब्द, ऐसा शब्द, ऐसी विशेषता, किसी संज्ञा, ऐसी संज्ञा शब्द जो अमूर्त हो, ये ध्यान रखें, मूर्त और अमूर्त शब्द, जिसकी मूर्ति बनाई जा सकती है वो मूर्त, जिसकी मूर्ति नहीं बनाई जा सकती है अमूर्त। आप किताब का चित्र या मूर्ति बना सकते हैं, पंखे का, टेबल का, किसी व्यक्ति का, लेकिन हंसी, बुढ़ापा, मिठास, इनका आप किस तरह से चित्र बना सकते हैं? तो जो अमूर्त हो, जो भाव का बोध करा सके, ऐसा शब्द जिसका बहुवचन न बने, बहुवचन न बनाया जा सके, बहुवचन ना बनाया जा सके, ऐसी संज्ञाएं भाववाचक संज्ञा होती है। कुछ अभी मैं एग्जाम्पल उदाहरण लिखाऊंगा और वहां आपको लगेगा इसका तो बहुवचन बनाया जा सकता है, तो उस पर भी हम बात करेंगे कि जिस समय भाववाचक संज्ञा का बहुवचन बनता है वो भाववाचक संज्ञा नहीं होती है, वो जातिवाचक संज्ञा। ध्यान रखें, कुछ पुस्तकें और कुछ विद्वान, जो यहां मैं किसी की आलोचना करना ठीक नहीं समझूंगा, लेकिन वो ये कहते हैं कि यदि कोई भाववाचक संज्ञा उसका बहुवचन में प्रयुक्त होता है तो फिर वो भाववाचक ही रहेगी, वो जातिवाचक में नहीं बदलेगी। तो ये विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा से सिद्ध हो चुका है कि भाववाचक संज्ञाओं का जब बहुवचन में प्रयोग किया जाता है तो वो जातिवाचक संज्ञा बदल जाती है। वो ये कहते हैं कि जैसे शिकायत शब्द है और शिकायतें, उसी तरह से दूरी जो शब्द है वो भाववाचक संज्ञा दूरियां, तो दूरियां और शिकायतें वो शिकायत का ही समूह है, दूरियां दूरी का समूह है। तो मैं यहां पर थोड़ा मेरा ये तर्क है कि लड़के, फिर तो जो प्रत्येक जो बहुवचन शब्द, चाहे वो जातिवाचक संज्ञा है चाहे वो भाववाचक है, प्रत्येक बहुवचन उसका समूह ही होता है। लड़के लड़कों का समूह, यदि मैं ये कहूं फल, तो फल जो है जितने भी फल है उनका समूह है। पंखे, पंखे जो है वो पंखा शब्द का समूह है। तो वो तो फिर ये तर्क जो है वो अधिक संगत प्रतीत नहीं होता। जो ही बहुवचन में इंपॉर्टेंट बात यह है, भाववाचक संज्ञा का बहुवचन नहीं बनेगा, अमूर्त होगी, किसी भाव का बोध। कुछ शब्द मैं यहां पर लिख रहा हूं, जैसे बुढ़ापा, इसी तरह से शब्द है मिठास। भाववाचक संज्ञा को यहां हम तीन पैटर्न में पढ़ेंगे, क्योंकि भाववाचक संज्ञा परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण। बुढ़ापा, मिठास, हंसी, ये इस तरह के जो शब्द हैं वो विशेषण हैं, माफ कीजिएगा भाववाचक संज्ञा है। अब प्रश्न पूछा जाता है ये चार एग्जाम्पल देकर के कि निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञा विशेषण से बनी हुई है या निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञा विशेषण से नहीं बनी हुई है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इनका मूल शब्द देखेंगे। बुढ़ापा जो शब्द है वो बूढ़ा शब्द से बना है, और ये भी ध्यान रखना है बुढ़ापा शब्द में, बूढ़ा शब्द में मात्रा बड़ी है और बुढ़ापा जब आपा प्रत्यय लगता है तो मात्रा छोटी हो जाती है। इसी तरह से मिठास मीठा शब्द से बना है, मीठा शब्द विशेषण है और मिठास शब्द भाववाचक संज्ञा है, मात्रा यहाँ बड़ी है या छोटी हो गई। हंसी शब्द जो है वो हंस जो धातु है जिसमें ना प्रत्यय लगाने से ये क्रिया बनती है, तो ये क्रिया से बनी हुई भाववाचक संज्ञा है। और दूर ये अव्यय है, दूर, नजदीक, निकट, समीप, ऊपर, नीचे, बाएं, दाएं, अंदर, भीतर, इस तरह के सभी शब्द जो है वो अव्यय होते हैं। यहां हमें यह देखना है कि अगले ने प्रश्न पूछा है कि निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञा विशेषण से बनी है, तो मीठा शब्द विशेषण है, ये उत्तर हो गया। लेकिन इसके लिए इसका मतलब ये प्रश्न बहुत आता है, इसका मतलब हमें क्या अभ्यास करना होगा, पढ़ने से पूर्व हमें किसी समस्या को जन्म देना आवश्यक है। ये एक समस्या आ गई कि कई बार विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनती है, कई बार भाववाचक संज्ञा से विशेषण शब्द बनता है, कई बार ये जातिवाचक संज्ञा से, क्रिया से या अव्यय से भाववाचक संज्ञा बनती है। इन सब का अभ्यास करना अति आवश्यक है, यही इंपॉर्टेंट है। केवल कुछ अभ्यास देकर के भाववाचक संज्ञा पढ़ने मात्र से नहीं होगा। फिर उसके बाद में हमें पढ़ना होगा भाववाचक संज्ञा कब भाववाचक संज्ञा रहती है और कब वो जातिवाचक बन जाती है, या फिर वो कहीं व्यक्तिवाचक भी बनती है या नहीं बनती है, या कब जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक बन जाती है। इस तरह से इनका अध्ययन करेंगे। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लें। आगे बढ़ते हैं कि भाववाचक संज्ञा किन किन से बनती है।
आइए आगे देखते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं वो केवल संज्ञा को इस तरह से पढ़ना पसंद करते हैं। संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। तीन चार एग्जाम्पल व्यक्तिवाचक में, फिर तीन चार जातिवाचक में और तीन चार भाववाचक में। हमने केवल और केवल इतना देखा है कि भाववाचक जो संज्ञा है उसके केवल 3, 4, 5 एग्जाम्पल देखे और एक तरह का मैंने प्रश्न बताया था। आगे देखिए आप कि भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण कितने तरह से होता है। पिछली क्लास को याद करें जहां हमने ये पढ़ा था कि जब कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है वो पद कहलाता है और पद जो है वो 5 प्रकार के होते हैं। और ये 5 प्रकार है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण और अव्यय। तो यही 5 जो प्रकार हैं, इन पांचों प्रकार से भाववाचक संज्ञा बनती है। अव्यय से बनती है, विशेषण से, क्रिया से, सर्वनाम से और संज्ञा में जो भाववाचक संज्ञा उसके अतिरिक्त भी तो है जातिवाचक और व्यक्तिवाचक। तो उसमें से हम सबसे पहले ये देखते हैं कि किसी जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा का बनना, और वो क्या होगा। एक शब्द है जैसे मित्र, मित्र शब्द से भाववाचक संज्ञा बनी है मित्रता। इसका मतलब ता जो प्रत्यय है वो भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण करता है, मित्र से मित्रता। इसी तरह से शब्द है बच्चा, बचपन, कितना इंपॉर्टेंट शब्द है, ये खूब आता है। बचपन, लुटेरा, बुढ़ापा, रूपहला। ट्रेडिशनल क्वेश्चन को पहचाने, जो परंपरागत क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं उनको। ये आता है कि जैसे लूट प्लस एरा बराबर लुटेरा, रूप प्लस हला बराबर रूपहला, बच प्लस पन बराबर बचपन, बूढ़ा प्लस आपा बराबर बुढ़ापा। ये चार उसमें या एक आता है टिक प्लस एक बराबर टिकेत। ये पांच शब्द काफी पॉपुलर है, प्रसिद्ध है। ये बच्चा प्लस पन, और वो लिख करके देता है बच प्लस पन। ये इस तरह से बच प्लस पन बराबर बचपन। वहां परीक्षा में एक प्रेशर होता है और हमें उस प्रेशर में ये ठीक ही लगता है कि बच प्लस पन बराबर बचपन सही है। तो बचने को बचपन नहीं कहते हैं, बल्कि बच्चा होने के भाव को बचपन कहा जाता है। इसलिए इसमें होगा बच्चा प्लस पन।
इसका अर्थ ये हुआ कि जहां पन प्रत्यय लगता है वहां भी भाववाचक संज्ञा होती है। ऐसे अपन खूब सारे एग्जाम्पल देखेंगे, लेकिन यहां केवल दो एग्जाम्पल से ये बात समझ लें कि जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनती है। फिर इसके बाद में हम देखते हैं कि किसी सर्वनाम शब्द से भी भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण होता है, तो बिल्कुल होता है। जैसे अपना, अपना शब्द से बन गया अपनत्व, इससे अपनापन भी हो सकता है। इसी तरह से मम शब्द से ममता, ममत्व, इसका मतलब जो त्वय प्रत्यय है, त्वय, पन, ता, ये भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण करते हैं। आगे देखें, जैसे सर्व शब्द है, सर्वस्व, तो इसका मतलब स्व जो है वो भी भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण करता, निज, निजता। आगे देखें तीसरा जो, क्या किसी क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनती है? तो बिल्कुल किसी क्रिया से भी भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण होता है। जैसे लिखना से लिखावट, लिखना से लिखावट, पढ़ना, पढ़ना से पढ़ाई, सजाना सजावट। तो आवट प्रत्यय, आई प्रत्यय भी भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण करते हैं, लेकिन सदैव ऐसा हो आवश्यक नहीं। मिठाई जो शब्द है, मीठा एक विशेषण है, और जो मिठाई शब्द है जिसमें आई प्रत्यय लगा है, ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। मिठाई एक वस्तु का नाम है, इसलिए वो जातिवाचक संज्ञा है। इसके बाद में अव्यय से किसी भाववाचक संज्ञा का निर्माण होता है। अव्यय जैसे मैंने आपको बताया था, दूर, निकट, समीप। दूर में ई प्रत्यय लगने से दूरी, निकट में ता प्रत्यय लगने से निकटता, और यह प्रत्यय लगने से नैकट्य, समीप में समीपता, और यह प्रत्यय लगने से सामीप्य। जब यह प्रत्यय लगता है तो अंतिम वर्ण आधा हो जाता है, उसके बाद में यह उसे मिलता है, और जो प्रथम वर्ण है उसमें तीन परिवर्तन होते हैं, ए का आ, ई का ऐ और उ उनका औ। एक हाँ, चौथा परिवर्तन री का आर, तो उस री स्वर में जो आर है वो री का आधा र बन जाता है और ए का एक तरह से आ बनता है, इसलिए री भी एक स्वर है, अतः री का आर। जैसे हृदय प्लस इक बराबर हार्दिक, गृहस्थ प्लस इक बराबर गार्हस्थिक, इस तरह के शब्द जहां प्रत्यय के साथ पढ़ेंगे हम तो नैकट्य सामीप्य। जो चीज मैंने छोड़ दी, मैंने चार बातें हमने देखी है, 1 2 3 4। यदि प्रश्न पूछ लिया जाए भाववाचक संज्ञा शब्द कितने प्रकार के शब्दों से बनते हैं, तो 5 प्रकार से। पांचवा जो मैंने छोड़ा है वो छोड़ा है विशेषण से भाववाचक संज्ञा, जो भाववाचक का सबसे अहम हिस्सा है। भाववाचक और विशेषण शब्दों का अंतर संबंध, ये तीन मैंने इसलिए लिखा है, मैंने आपको बताया था तीन स्टेप में अपन बात करेंगे। पहला स्टेप ये भाववाचक संज्ञा जो शब्द है वो कितने प्रकार से बनते हैं, दूसरा स्टेप भाववाचक संज्ञा और विशेषण शब्दों का अंतर संबंध, और तीसरा भाववाचक संज्ञा है उसमें प्रश्न जब ये पूछा जाता है कि निम्न में से किस शब्द से ये बनी हुई है, भाववाचक संज्ञा शब्द जातिवाचक से बनी है या विशेषण से बनी है या क्रिया से बनी है, निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञा क्रिया से नहीं बनी है, इस तरह के जब प्रश्न पूछे जाते हैं तीन स्टेप में हम पढ़ेंगे। पहला स्टेप ये, सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कई लोग भाववाचक संज्ञा और विशेषण को पहचान नहीं सकते कि ये भाववाचक संज्ञा या विशेषण है। वो लोग विशेष करके इस क्लास को पूरी तरह से देखें। जो ही हम भाववाचक संज्ञा और विशेषण का अंतर संबंध देखेंगे, केवल 2 मिनट का काम है। 2 मिनट में एक ऐसे ट्रिक जिससे हम पता लगा लेंगे कि ये भाववाचक संज्ञा है या फिर विशेषण है। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर आगे बढ़ते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। पांचवा जो प्रकार है भाववाचक संज्ञाओं के बनने का, वो है विशेषण से भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण। जैसे एक शब्द है सुंदर, और सुंदर शब्द से जो भाववाचक संज्ञा बन रही है वो है सुंदरता या फिर सौंदर्य। दोनों ही भाववाचक संज्ञा शब्द है, या तो सुंदरता कहें या सौंदर्य कहें। परीक्षा में एक प्रश्न आता है सौंदर्यता, गलत हो गया, सौंदर्यता गलत हो गया। एक प्रश्न आता है सौजन्यता, इस तरह से साथ साथ समझते जाएं। सौजन्यता, ये और ता प्रत्यय कभी एक साथ नहीं आएंगे। ये वे ता प्रत्यय एक साथ नहीं आएंगे, वो आते ही वो शब्द गलत हो गया। तो अब देखिए, सुंदर से जिस तरह से सुंदरता शब्द बनता है, एक शब्द है गुरु, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। एक तो गुरु वो होता है जो शिक्षक, और एक गुरु का अर्थ होता है बड़ा, जैसे लघु गुरु, लघु का विलोम शब्द गुरु, ह्रस्व का विलोम शब्द दीर्घ, बात एक ही है, लेकिन याद रखें ऊंचा का विलोम शब्द क्या होता है? नीचा, और उच्च का निम्न। तो उस तरह से जिस अंदाज में प्रश्न पूछा जाता है उसी अंदाज में उत्तर दिया जाना चाहिए। तो गुरु जो है उसका अर्थ है बड़ा, उस अर्थ में ये विशेषण के रूप में प्रयोग होता है। तो गुरु से शब्द बनता है गरिमा, और गुरु से ही शब्द बनता है गौरव। जब गुरु में ए प्रत्यय लगता है गौरव, और गुरु में जब इमा प्रत्यय लगता है गरिमा। तो ये भी हम देखेंगे। यदि शब्द है जैसे काला, कालीमा, ये विशेषण से भाववाचक संज्ञा शब्दों का बनना। अब जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो ये होती है कि कुछ लोग इनमें अंतर नहीं पहचान कर सकते। सौंदर्य, सुंदरता, सुंदर, इनमें से कौन सा भाववाचक संज्ञा है और कौन सा जो विशेषण शब्द है, कैसे पता करें। तो आइए, क्योंकि जो तीसरे स्टेप पर हम चलेंगे उससे पहले इस चीज की बहुत ज्यादा आवश्यकता होगी कि आप भाववाचक संज्ञा और विशेषण में दोनों में अंतर कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। यदि वो कर लिया तो फिर ये इस प्रश्न में आप पेपर में 100% आप लीड लेंगे, और यदि ये नहीं कर पाए तो फिर भाववाचक संज्ञा और विशेषण का अंतर संबंध जो हर परीक्षा के हर पेपर में आता है, आप उठा करके देखें, जितने भी जो पेपर है उनको उठा कर देखें, वो आप नहीं कर पाएंगे। इसलिए आइए सबसे पहले, क्योंकि जब मेरिट बनती है तो लीड लिए जाने वाले प्रश्न मुश्किल से 4, 5, 6 होते हैं किसी पेपर में। आइए मेरिट बनाएं। ये मेरिट कैसे बनेगी आइए देखते हैं कि यदि आपसे मैं ये कहूं कि सुंदर, सौंदर्य, क्योंकि यहां 5, 6, 10 कुछ शब्द मैं बताऊंगा और उसके बाद मैं उसी पैटर्न पर आपसे वो छंटवाऊंगा कि सुंदर, सौंदर्य, अच्छा, ये कुछ शब्द हैं जहां मैं भाववाचक संज्ञा और विशेषण दोनों मिक्सअप लिख रहा हूं। इसी तरह से पढ़ाई, जिज्ञासु, एक शब्द है जिज्ञासु, जिज्ञासा, विश्वास, और एक शब्द और लिख लिया मैंने विश्वासी। 2 4 5 और लिख लेता हूं, हरा, लघुत्व, छोटा, बड़ाई। हो सकता है ये शब्द आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा। याद रखें, जब अभ्यास करने के बाद में मैं आपसे कुछ शब्द दूंगा तब आपको लगेगा कि वास्तव में ये जो पैटर्न है, इस पैटर्न से प्रश्न किए जाने चाहिए। परीक्षा में जब प्रश्न आते हैं वहां शब्द हो सकता है हमारा नहीं सुना हुआ हो, तो वहां रटने के बजाय जिस तरीके को मैं बता रहा हूं उसको वहां काम में लें, ज्यादा अच्छा होगा। विशेषण जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है और विशेषण का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता, इसलिए कामता प्रसाद गुरु हिंदी में बहुत बड़ा नाम है, जिन्होंने सबसे पहले हिंदी की जो व्याकरण है उसका रूप स्थिर करने का प्रयास किया था। वो ये कहते हैं कि सर्वनाम और विशेषण संज्ञा के ही एक तरह से पार्ट भेद हैं, और बिल्कुल सही भी कहते हैं। विशेषण को हम इस तरह से प्रयोग नहीं कर सकते, मेरे लिए काला लाओ, काला क्या, काला कपड़ा लाओ। हम ये कभी नहीं कह सकते कि एक मीठा लाओ, मीठा क्या, एक मीठा फल लाओ। तो हमें उसके आगे कोई ना कोई संज्ञा को ऐड करना होगा। तो विशेषण का चयन हम इस तरह से कर सकते हैं, सुंदर लड़का, इसका मतलब ये विशेषण है। क्या आप ऐसा कह सकते हैं सौंदर्य लड़का? नहीं, इसका मतलब ये भाववाचक है। अच्छा लड़का, इसका मतलब ये विशेषण है। पढ़ाई लड़का नहीं, इसका मतलब ये भाववाचक है। जिज्ञासु बालक, इसका मतलब ये विशेषण है। जिज्ञासा लड़का नहीं होता, जिज्ञासु बालक इसलिए वो विशेषण है, लेकिन जिज्ञासा बालक नहीं होता इसलिए वो भाववाचक है। विश्वास आदमी नहीं होता, इसका मतलब वो भाववाचक है। विश्वासी व्यक्ति या विश्वासी आदमी, इसका मतलब वो विशेषण है। हरा पेन, इसका मतलब वो विशेषण है। लघुत्व, आगे कुछ ऐड नहीं कर सकते। लघु स्वर होता है, लघु विचार होता है, लेकिन लघुत्व नहीं होता, इसलिए वो भाव है।
छोटा, छोटा रिचार्ज, इसका मतलब वो विशेषण है। बड़ाई व्यक्ति कभी नहीं होता, इसका मतलब वो भाववाचक है। क्या जिसके आगे कोई संज्ञा सेट नहीं हो रही है वो सभी फिर भाववाचक है? ऐसा भी नहीं है। मान लो अगर मैं यहां ये लिख देता पुस्तक, तो पुस्तक आदमी तो होता ही नहीं है, तो फिर कहीं धुन में अपन वो भाववाचक कर दे, गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा गलत? वो इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि जो विशेषण नहीं है वो सभी शब्द भाववाचक नहीं है। लेकिन मैं ये मानकर, और ये बिल्कुल सही भी है कि आप आसानी से छांट लोगे कि कुर्सी जो शब्द है वो जातिवाचक संज्ञा है, राकेश व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ये भी आप छांट लोगे कि हम जो है वो सर्वनाम शब्द है। आप ये भी छांट लोगे कि जाना, आना, सोना, उठना, बैठना ये क्रियाएं हैं, और निकट, दूर, समीप, पास, ऊपर, नीचे ये सब अव्यय है। दिक्कत कहां होगी? विशेषण और भाववाचक शब्दों में। तो इनका चयन करते समय ये मेथड काम आ जाएगा। एक बार फिर आप स्क्रीनशॉट लें। आइए आगे देखते हैं। संज्ञा का जो अगला पार्ट है वो ये है कि जब प्रश्न पूछे जाते हैं वो कुछ इस तरह से पूछे जाते हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि भाववाचक संज्ञा शब्द और विशेषण मैं आपसे छंटवाऊंगा, आप अपने उत्तर लिखते रहें और फिर साथ में देखते रहें। मैं यहाँ कुछ शब्द लिख रहा हूं, परिश्रमी, धनी, इसी तरह से अकेलापन, शब्द है गिरावट, इसके बाद में रंगीन, लज्जा, घृणास्पद। यहां मैंने 7 शब्द लिखे हैं। इन सातों शब्द में परीक्षा में वो प्रश्न पूछेगा कि निम्न में से कौन सी भाववाचक संज्ञा विशेषण से नहीं बनी है या विशेषण से बनी है, या निम्न में से कौन सा विशेषण भाववाचक संज्ञा से बना है। इस तरह के कुछ शब्द आएंगे। या एक शब्द और लिख लेता हूं मैं, गरीबी। कुछ एक दो शब्द और लिख लेता हूं, ईमानदारी, आइए अब देखते हैं। सबसे पहले क्या करना है, हमें यह पहचानना है कि दिया गया जो शब्द है, याद रखें परीक्षा में यही मेथड अपनाना है, गलती की गुंजाइश बिल्कुल जीरो हो जाएगी। शब्द रूप क्या है और फिर इसमें मूल शब्द क्या है, और फिर हम देखेंगे कि उस मूल शब्द का रूप क्या है। इतने में अपना प्रश्न हल हो जाएगा। तो सबसे पहले ये देखते हैं, ईमानदारी व्यक्ति नहीं होता है, इसका मतलब वो भाववाचक संज्ञा है। अगर मैं ये कहता ईमानदार, तो ईमानदार लड़का, इसलिए वो विशेषण होता है, जैसा कि अपन पहले देख चुके हैं। परिश्रमी लड़का, इसका मतलब वो विशेषण है। धनी व्यक्ति, इसका मतलब वो विशेषण है। अकेलापन भाववाचक। गिरावट, गिरावट व्यक्ति नहीं होता, इसका मतलब भाववाचक। रंगीन चश्मा, रंगीन कपड़ा, इसका मतलब वो विशेषण है। लज्जा, लज्जा व्यक्ति नहीं होता, इसका मतलब भाववाचक है। घृणास्पद व्यक्ति, इसका मतलब विशेषण है। गरीबी व्यक्ति नहीं होता, गरीब व्यक्ति होता है, इसका मतलब ये भाववाचक है। आइए अब इनका मूल शब्द देखते हैं। ईमानदारी शब्द बना है ईमानदार से। ईमानदारी जो शब्द है वो ईमानदार से बना है, और परिश्रमी परिश्रम से बना है। धनी शब्द धन से बना है। अकेलापन अकेला शब्द से बना है। गिरावट गिर, और यदि किसी शब्द में ना प्रत्यय जोड़ने पर वो क्रिया बनता है तो उसे क्रिया ही मानना है, गिरना। रंगीन रंग, लज्जा मूल शब्द है लज्जा, तो इसमें कोई अंदर कोई शब्द है ही नहीं। घृणास्पद घृणा, गरीबी गरीब। जो मूल शब्द है उनका देखिए आप, ईमानदार लड़का, इसका मतलब विशेषण है। परिश्रम लड़का नहीं होता, इसका मतलब भाव है। धन, ये तो जातिवाचक संज्ञा है। अकेला, अकेला व्यक्ति, तो अकेला जो है वो विशेषण हो गया। गिरना क्रिया है। रंग जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि कलर कुल 12 होते हैं या प्राथमिक जो 3 होते हैं, ये इसमें ऐसा कुछ है ही नहीं क्योंकि मूल शब्द था ही नहीं। घृणा भाववाचक संज्ञा, घृणा व्यक्ति नहीं होता, घृणास्पद होता है, इसलिए वो विशेषण है। गरीब आदमी, इसलिए वो विशेषण है। ऐसा कोई नियम नहीं बनाना है कि यदि गरीबी भाववाचक संज्ञा है, यदि ईमानदारी भाववाचक संज्ञा है, गरीबी, गरीब से गरीबी, ईमानदार से ईमानदारी, परिश्रम से परिश्रमी, तो गरीबी, परिश्रमी, ईमानदारी सभी भाववाचक हो गए, गलत हो जाएगा ये। गरीबी भाववाचक है, ईमानदारी भाववाचक है, लेकिन परिश्रमी लड़का है इसलिए वो विशेषण है। तो देखिए आप कितनी इंपॉर्टेंट बात। सबसे पहले तो ये मैंने जो लिखे हैं उनका अर्थ क्या हुआ। ईमानदारी भाववाचक संज्ञा ईमानदार विशेषण से बनी हुई है, परिश्रमी विशेषण परिश्रम भाववाचक संज्ञा से बना है। इसका मतलब भाववाचक संज्ञा से भी विशेषण बनते हैं और विशेषण से भी भाववाचक बनते हैं, दोनों तरह के उदाहरण हैं। धनी विशेषण शब्द धन जातिवाचक संज्ञा से बना है, अकेलापन भाववाचक संज्ञा अकेला विशेषण से बना है, गिरावट भाववाचक संज्ञा गिरना क्रिया से बना है, और रंगीन विशेषण रंग जातिवाचक शब्द से बना है। इसका मतलब सारे जो है वो एक तरह से अपना गद्यांश तैयार हो गया। अब इसमें से कोई भी प्रश्न पूछ ले, यदि वो ये चार एग्जाम्पल दे दे, एक धनी दे दिया, एक उसने दे दिया रंगीन, एक दे दिया उसने घृणास्पद, और एक दे दिया उसने परिश्रमी। पूछ लिया निम्न में से कौन सा विशेषण भाववाचक संज्ञा से नहीं बना है, तो परिश्रमी तो बना है, धनी नहीं बना, जातिवाचक संज्ञा से बना है वो, रंगीन जो है वो भी जातिवाचक से बना है, और घृणास्पद है वो भाववाचक से बना है। दो अपने भाववाचक से बनने वाले हो गए, दो इसमें वो हो गए। इस तरह के चार एग्जाम्पल लेकर के वो तीन को अलग रख सकता है, एक को अलग रख सकता है। नेक्स्ट जो, क्योंकि मैंने कहा था संज्ञा कुल 5 क्लास में होगी, अगली क्लास में जो हम क्या पढ़ेंगे उसको देखें आप। अगली क्लास में इसके आगे का जो पार्ट है वो ये रहेगा, ऐसे शब्द जिनको कभी सोच ही नहीं सकते ये संज्ञा है क्या, जिनको झट से हम बताते हैं ये तो सर्वनाम है, ये तो क्रिया है, ये तो विशेषण है, और वो उत्तर संज्ञा होते हैं। दूसरा है भाववाचक संज्ञा कब भाव नहीं रहती, कब वो जातिवाचक बन जाती, कब व्यक्तिवाचक, और कुछ अभ्यास ऐसे महत्वपूर्ण अभ्यास जो अक्सर परीक्षा में आते हैं उनको लेकर के। वीडियो को आप लाइक करें या नहीं करें, कमेंट जरूर करें और इनको जितना हो सकता है शेयर करें। यही हमारी ऊर्जा होती है। घर बैठे आप जो शिक्षण कर रहे हैं उसके बदले में आपसे कुछ नहीं लिया जा रहा, और केवल ये कि आप इसको शेयर करें और एक सम्मानजनक यदि लोगों तक ये वीडियो पहुंचे तो उससे एक टीचर को बहुत बड़ी जो है वो ऊर्जा मिलती है, काफी अच्छी उसको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। धन्यवाद।